Hello students, welcome back our channel S R study solution. इस वीडियो में हम BA first year first sem के Choosing our universe के बारे में जानेंगे। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। Choosing our universe Stephen Hawking और लियोनार्ड म्लाडेनोव के द्वारा लिखा गया है। इसके हम शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में जानेंगे जो कि आपके एग्जाम में दो नंबर से लेकर तीन नंबर तक आते हैं। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, what idea does the chapter discuss. इस चैप्टर में क्या वर्णन किया गया है इसके बारे में हमें बताना है। The chapter discuss the idea of the origin of the universe. यह चैप्टर ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में हमें बताता है, यानी कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई। In this chapter there are some myths about how the universe was created. ब्रह्मांड कैसे उत्पन्न हुआ इसके बारे में कुछ बातें हैं जो इस चैप्टर में हमें बताई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was Bumba. Bumba कौन है? Bumba was the great god of Central Africa. Bumba great god है सेंट्रल अफ्रीका का। He created universe and the human being. उसने बनाया है यूनिवर्स को और ह्यूमन बीइंग्स को। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, what is the joke the authors make regarding ethanol. लेखक इथेनॉल के बारे में क्या मजाक करते हैं? The maker constructed the first humans from white and yellow corn corn. यानी कि बनाने वाले ने फर्स्ट ह्यूमन पहले मानव का निर्माण किया व्हाइट और येलो कॉर्न के साथ। But today we make ethanol from corn. लेकिन आज हम इथेनॉल बनाते हैं कॉर्न से। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, why do the authors consider humans to be of recent origin. यानी कि लेखक मनुष्यों की उत्पत्ति को अभी हाल ही में क्यों मानते हैं? यानी कि कहने का तात्पर्य है मनुष्य की उत्पत्ति अभी ही हुई है, इसके बारे में लेखक यह क्यों मानते हैं? तो क्यों मानते हैं? The universe began 13.7 billion years ago. ब्रह्मांड का जन्म 13.7 खरब साल पहले ही हो गया था। But the human are only 4004 BC old. लेकिन मनुष्य लोग केवल 4004 ईसा पूर्व के ही हैं। So the author consider human to be of recent origin. Next question है question five, what do you understand by the term big bang theory.
यानी कि बिग बैंग सिद्धांत से आप क्या समझते हैं? The Big Bang theory explain what happened at the beginning of universe and what happened during and after that moment. यानी कि बिग बैंग थ्योरी बताती है कि ब्रह्मांड के आरंभ में क्या हुआ और उस क्षण के दौरान तथा उसके बाद क्या हुआ। तो ये हमारे फाइव मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे Choosing our universe के। आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you. फिर मिलेंगे ऐसी ही एक और वीडियो के साथ। बने रहें S.R. Study Solution के साथ।